हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में काफ़ी क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे आप NIFTY के NXT DAY MOVE को काफ़ी हद तक प्रेडिक्ट कर सकते हैं यूजिंग ऑप्शन डेटा। तो यहाँ पे हम कॉल ओ आई, पुट ओ आई को एनालाइज करेंगे, इसके साथ साथ F I I D I data को भी एनालाइज करेंगे और काफ़ी हद तक यहाँ पे हम टेक्निकल चार्ट यानी प्राइस एक्शन की भी हम मदद लेंगे। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि इन सब के हेल्प से हम NIFTY के NXT DAY MOVE को 100% प्रेडिक्ट कर सकते हैं, तो ऐसा आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। ऐसा आप कभी भी नहीं कर सकते, चाहे कितने भी डेटा को आप क्यों ना एनालाइज कर लो। आप काफ़ी हद तक मार्केट को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, यानी आप लगभग 50 टू 60% चांसेस है कि NXT DAY जो भी मूव देगा उस मूव को आप गेस कर सकते हैं। वो मूव आपको थोड़ा बहुत फैमिलियर लगेगा, मार्केट आपको बहुत कम बार शॉक देगा। और इसके बेसिस पे आप एक काम कर सकते हैं कि कई बार आपको प्रॉफिट नहीं होगा, लेकिन जो बड़े-बड़े नुकसान होते हैं जो कि मार्केट से आपको बाहर निकाल सकता है, उस बिग लॉस से आप बच सकते हैं, अपने आप को बचा सकते हैं। यानी आप प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे, लेकिन लॉसेस को काफ़ी हद तक यहाँ पे आप अवॉइड कर सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि कैसे हम इन सबको एनालाइज करेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले NIFTY के ऑप्शन चेन के डेटा को एनालाइज करते हैं। तो जैसा कि आपको आइडिया है कि ये साइड आपका कॉल वाला होता है, ये साइड आपका पुट वाला होता है। तो सबसे पहले हमें पुट साइड की तरफ देखना है और हमें क्या फाइंड करना है, पुट साइड की तरफ से हमें सपोर्ट लेवल का आइडिया हमें मिल जाएगा। तो हमें पुट साइड की तरफ क्या देखना है कि सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें कहाँ पे देखने को मिल रहा है, वो चीज़ हमें फाइंड करना है। तो अगर आप पुट साइड की तरफ देखें तो सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें देखने को मिल रहा है 17,500 के लेवल पे, जहां पे लगभग 50 लाख के करीब क्या है पुट राइटर्स मौजूद हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ हमें क्लियर हो गया कि सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल हमें 17,500 के लेवल पे देखने को मिल रहा है, जिसके ब्रेक होने के चांसेस कम है। ब्रेक होने का तो कोई भी लेवल ब्रेक हो सकता है, NIFTY आपका 1000-2000 पॉइंट का भी गिरावट देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे जो सपोर्ट लेवल बनता है ये काफ़ी स्ट्रांग होता है और इसके ब्रेक होने के चांसेस कम है। और मार्केट जो अभी आपका ट्रेड कर रहा है 17,750 के लेवल के करीब ट्रेड कर रहा है, मतलब मार्केट यहाँ से मैक्सिमम 250 पॉइंट नीचे जा सकता है, इसके चांसेस है, इसके नीचे जाने के चांसेस थोड़े से कम लग रहे हैं। मतलब यहाँ पे अगर मार्केट नीचे गिरता है तो कितना नीचे गिरेगा उसका आइडिया थोड़ा बहुत यहाँ पे हमें मिल गया। अब उसके बाद यहाँ पे देखते हैं कि सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे है। सेकंड हाईएस्ट है 17,300 यानी 17,300 के लेवल पे, जहाँ पे लगभग हमें 42 लाख के करीब क्या दिख रहे हैं, पुट राइटर्स दिख रहे हैं। अगर बाई चांस मार्केट 17,500 के लेवल को ब्रेक करता है तो ये लेवल ब्रेक होने के बाद मार्केट आपका यहाँ से लगभग 200 पॉइंट का और गिरावट दिखा सकता है और 17,300 के लेवल पे जा सकता है। इसके बाद ये सपोर्ट लेवल हमें वही आइडिया दे रहा है। तो अगर by chance next trading session या फिर उसके बाद कभी भी अगर मार्केट सत्रह पाँच सौ के लेवल को ब्रेक करके नीचे जाता है तो यहाँ पे आप ट्रेडिंग पोजीशंस कैसे इनिशिएट कर सकते हैं, इससे ऊपर छोटा सा ऐसा लगा के आप इस टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं। तो जो लेवल हम देख रहे हैं इसके बेसिस पे आपको ट्रेड कैसे करना ये भी आपको सीखना, और यही इंपॉर्टेंट है। सिर्फ नॉलेज प्रॉफिट नहीं देगा, नॉलेज का एग्जीक्यूशन भी आना चाहिए। और यहाँ पे जो डेटा मिल रहा है उस डेटा के बेसिस पे हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कैसे करेंगे वही चीज़ यहाँ पे मैटर करता है, जो कि मैं आपको एकदम क्लियरिटी के साथ बताने जा रहा हूँ और ये चीज़ बहुत कम लोग आपको बताएंगे। उसके बाद उससे ऊपर अगर हम देखें तो 17,600 के लेवल पे भी लगभग आपके 40 लाख के करीब क्या देखेंगे, पुट राइटर्स देखेंगे। मतलब ये लेवल भी आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा, लेकिन उतना स्ट्रांग नहीं होगा जितना कि हमें 17,500 के लेवल पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें क्या आइडिया मिल गया कि 17,600, 17,500 और 17,300 ये तीन हमारा सपोर्ट के रूप में काम करेगा NIFTY के लिए नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशंस। तो ऐसे ही आप किसी भी दिन फाइंड कर सकते हैं। टॉप थ्री आप फाइंड कर लीजिए कि कहाँ कहाँ पे सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है और जो सबसे ज़्यादा जहाँ पे है वो सबसे स्ट्रांग सपोर्ट लेवल काम करेगा। और ग्रेजुअली उसके बाद आप देख सकते हैं जहाँ पे सबसे कम होगा वो आपका सबसे वीक सपोर्ट के रूप में काम करेगा, जो कि यहाँ पे सत्रह छः सौ का लेवल है। अब ये चीज़ यहाँ पे हमें क्लियर आइडिया मिल गया। अब यहाँ पे हम कॉल साइड की तरफ आते हैं और सेम चीज़ को यहाँ पे हम एनालाइज करते हैं। तो अगर आप यहाँ पे कॉल साइड की तरफ देखो तो सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है 18,000 के लेवल पे, और यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा लगभग 1.15 करोड़ यानी 1 करोड़ 15 लाख के करीब यहाँ पे कॉल राइटर्स देखने को मिल रहा है। मतलब अगर मार्केट अपसाइड की तरफ जाता है तो मैक्सिमम आपका कहाँ तक आएगा, 18,000 के करीब आएगा। इसको ब्रेक होने के चांसेस कम दिख रहे हैं और पहले भी इसको ब्रेक नहीं कर पाया है। तो यहाँ पे अगर आपका पॉजिटिव मूव दिखाया भी तो लगभग 250 पॉइंट का ही ये पॉजिटिव मूव दिखाएगा। मतलब अगर मार्केट नीचे गिरा तो भी 250 पॉइंट गिर सकता है, ऊपर आया तो भी 250 पॉइंट ऊपर आ सकता है। यानी मैक्सिमम डाउन साइड और मैक्सिमम अप साइड काफी हद तक यहाँ पे हमने फाइंड कर लिया है विथ ऑप्शन चेन डेटा। अब उसके बाद सेकेंड हाईएस्ट जो ओपन इंटरेस्ट है 17,900 लेवल पे, और यहाँ पे भी काफी ज्यादा 90 लाख के करीब क्या है कॉल राइटर्स मौजूद है। मतलब सत्रह नौ सौ का लेवल भी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। जितना स्ट्रॉन्ग 18,000 पे उतना तो नहीं है, लेकिन ये कम नहीं है, ये भी काफी तगड़ा है। मतलब यहाँ पे अपसाइड को थोड़ा सा हमें और कम करना पड़ेगा, यानी अपसाइड यहाँ से 100 पॉइंट कम, अब हमें 150 पॉइंट का ही अपसाइड देखने को मिल सकता है, क्योंकि सत्रह नौ सौ के भी रेजिस्टेंस लेवल अब ब्रेक होने के चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, अपसाइड थोड़ा सा और कम हो गया, मतलब 150 पॉइंट का अपसाइड हमें देखने को मिल सकता है, इससे ऊपर देखने के चांसेस कम है और डाउनसाइड तो 250 पॉइंट है ही।
अब इसके बाद थर्ड हाईएस्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें सत्रह आठ सौ के लेवल पे भी देखने को मिल रहा है। तो ये तीन आपका स्ट्रॉन्ग RESISTANCE के रूप में काम करेगा और सत्रह आठ सौ का RESISTANCE लेवल BREAK हो सकता है अगर पॉजिटिव मोमेंटम आया तो, लेकिन सत्रह नौ सौ और अठारह हज़ार के चांसेस कम हैं। तो अब यहाँ पे एक और चीज़ आपको गौर करना है कि दोनों तरफ हमें SUPPORT RESISTANCE लेवल का आइडिया मिल गया। अगर आप यहाँ पे देखें RESISTANCE लेवल के करीब सत्रह नौ सौ अठारह हज़ार, यहाँ पे नब्बे लाख और एक करोड़ से ज़्यादा कॉल राइटर्स मौजूद है और यहाँ पे सबसे हाईएस्ट आपका पचास लाख के करीब ही पुट राइटर्स मौजूद है। मतलब अगर हम SUPPORT लेवल और RESISTANCE लेवल की बात करें तो RESISTANCE लेवल आपका क्या है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है और जो SUPPORT लेवल है वो यहाँ पे थोड़े से हमें कमज़ोर दिख रहे हैं। तो यहाँ पे क्या, इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं, आप एक इंक्लाइंड लाइन ड्रॉ कीजिए इस तरीके से और यहाँ पे आपका NIFTY है, ये आपका SUPPORT है और ये आपका RESISTANCE है। मतलब अगर इसको ऊपर जाना होगा तो क्या लगाना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा, तभी ये ऊपर जाके RESISTANCE को ब्रेक कर सकता है। अगर थोड़ा सा भी सेलिंग मोमेंटम आया तो इसका भी डायरेक्शन नीचे साइड की तरफ ही है, यानी नीचे जाएगा और ये आसानी से SUPPORT को ब्रेक करते हुए नीचे जा सकता है। तो इससे हमें क्या पता चल गया, इससे हमें मार्केट का सेंटिमेंट के बारे में थोड़ा सा आइडिया मिल गया कि सेंटिमेंट क्या है। यहाँ पे स्लाइटली हमें निगेटिव साइड की तरफ सेंटिमेंट मिलता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे हमें ट्रेड सेटअप कैसे लेना, चलिए उसके बारे में थोड़ा सा आइडिया मैं दे देता हूँ। SUPPORT लेवल सत्रह पाँच सौ और सत्रह छः सौ है, तो यहाँ पे आते ही हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ नहीं पोजीशंस लेंगे। अगर मार्केट सत्रह छः सौ करीब आता है गिरते हुए और यहाँ से अगर ये रिवर्सल दिखाया तो उस रिवर्सल को प्ले करते हुए यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। उसके बाद अगर बाई चांस इसको रिस्पेक्ट नहीं किया, इसको ब्रेक करके नीचे गया, तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे, टारगेट प्राइस ये रहेगा। अब वापस से अगर सत्रह पाँच सौ के लेवल पे आया गिरते हुए और यहाँ से रिवर्सल दिखाया तो इस रिवर्सल को प्ले करते हुए बाई करेंगे, यहाँ से और गिरा तो हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस आसानी से ले सकते हैं। ऐसे ही अगर ये आपका सत्रह नौ सौ के करीब आया और यहाँ से वापस नीचे जाने लग गया तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे। अगर बाई चांस इसको ब्रेक करके ऊपर आया तो यहाँ पे हम बाई करेंगे और अठारह हज़ार के टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। तो इस तरीके से जो लेवल्स है, जो आपका SUPPORT RESISTANCE लेवल है, उसके बेसिस पे प्ले करेंगे। यानी जहाँ पे जब भी हमें रिवर्सल देखने को मिलेगा या फिर ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा तब भी हम इसके लिए जाएंगे। अदरवाइज लेवल्स पे आते ही हम अर्ली प्ले नहीं करेंगे। लेवल्स पे आते ही प्ले करोगे तो आप यहाँ पे ट्रैप में आसानी से फंस सकते हो। तो चलिए ऑप्शन के डेटा को कैसे एनालाइज करना इसके बारे में आपको आइडिया मिल गया होगा। तो यहाँ पे अब हम F I D I data को एनालाइज करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम इंडेक्स फ्यूचर की बात करते हैं। इंडेक्स ऑप्शन पे हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते क्योंकि ऑप्शंस में कॉल साइड की तरफ बाइंग हुआ या पुट साइड की तरफ और बहुत सारा मैनिपुलेटेड डेटा भी रहता है, तो इस पर हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। हम सिर्फ कैश पे और इंडेक्स फ्यूचर में क्या हुआ उस पर फोकस करेंगे।
तो अब देखिए ट्वेल्व ऑफ अगस्त को यहाँ पे लगभग 921 करोड़ का बाइंग किया गया था इंडेक्स फ्यूचर में। उसके बाद 16 अगस्त को नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन 225 करोड़ का बाइंग किया गया और 17 अगस्त को सिर्फ 7 करोड़ का बाइंग किया गया। मतलब बाइंग धीरे धीरे कम हो रहा है, मतलब थोड़े बहुत बायर्स यहाँ पे कम हो रहे हैं, बायर्स का स्ट्रेंथ कम हो रहा है, ये आइडिया मिल गया। अब जैसे बाइंग कम हुआ 18 अगस्त को यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल गया, जबरदस्त सेलिंग देखने को मिल गया इंडेक्स फ्यूचर में। अब देखिए 19 अगस्त को मार्केट गिरा है, लेकिन उससे पहले यहाँ पे हमें इंडेक्स फ्यूचर के F I D I data को देखें तो हमें कंप्लीटली पता चल रहा था कि बाइंग धीरे धीरे कम कर रहा है और 18 अगस्त को सेलिंग किया गया। अब इससे ज़्यादा और क्लियर डेटा आपको कहाँ पे मिलेगा, इससे ज़्यादा और क्लियर डेटा आपको कोई नहीं बताएगा। एफ I ने पूरा हिंट दे दिया कि यहाँ पे बायर्स धीरे धीरे कमजोर हो रहे हैं और इसका हिंट हमें थोड़ा बहुत टेक्निकल चार्ट से भी मिला था, वहाँ पे भी आके मैं आपको एनालाइज करके बताऊंगा। लेकिन यहाँ पे देखिए बाइंग कम हुआ है, फिर सेलिंग आया है और 18 अगस्त को मार्केट नहीं गिरा। मार्केट गिरा आपको 19 अगस्त को। 19 अगस्त को पूरा टाइम दिया है, लगभग आपको आधे घंटे का टाइम दिया निकलने का। जो भी लोग वहां पे निकलने वाले थे निकल चुके थे और जो लोग नहीं निकले थे, जो लोग इस हिंट को नहीं रीड कर पाए थे, वो वहां पे ट्रैप हो गए थे। तो इस बार जो मार्केट गिरा है इसमें बहुत सारे लोग ट्रैप जरूर हुए हैं, लेकिन वही लोग ट्रैप हुए हैं जो कि ये सब डेटा को सही से रीड नहीं कर पाते हैं। क्योंकि अगर आपके पास ये डेटा रहता तो क्लियर है कि कोई भी ये डेटा देख के बता जाता कि मार्केट में सेलिंग आया है और बायर्स कमजोर होने के बाद सेलिंग आया है, एकाएक कुछ नहीं हुआ है, ग्रेजुअली हुआ है। और यही हमें हिंट कर रहा है कि मार्केट में सेलिंग प्रेशर आ गया और यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन भी लगभग 1650 करोड़ का फ्यूचर्स में सेलिंग किया गया। अब हम यहाँ पे कैश के डेटा को देखते हैं और एक और चीज़ देखना है कि ये ग्रेजुअली हो कहाँ पे रहा था। जैसे जैसे मार्केट आपका 18,000 के करीब आ रहा था वैसे वैसे बाइंग कम हो रहा था और जैसे 18,000 के लेवल को टच किया या फिर इसके करीब पहुंचा है, यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे सेलिंग स्टार्ट हो गया है। तो ये भी चीज़ ध्यान रखना है कि मार्केट आपका 16,000 के करीब अभी नहीं है, मार्केट आ गया था 18,000 करीब और ऑल टाइम हाई से सिर्फ लगभग आपका साढ़े तीन परसेंट कम था। यानी दो दिन और अगर ये पॉजिटिव मूव दिखा देता तो फ्रेश ऑल टाइम हाई बना देता। तो ऑल टाइम हाई पे आने के बाद लोग प्रॉफिट बुक करेंगे और थोड़े बहुत सेलर्स भी एक्टिव होंगे, क्योंकि सारा कुछ जो कि हम समझ रहे हैं इन्फ्लेशन अभी पूरी तरीके से बाहर नहीं हुआ है, इन्फ्लेशन वापस से इंक्रीज हो सकता है, इसके चांसेस भी हमें दिख रहे हैं। इसलिए अभी ऑल टाइम हाई बनाने का ज़्यादा कोई मतलब बनता नहीं था, इसलिए एफआई ने जहां पे सेलिंग करना था वहीं पे सेलिंग किया है और ये हुआ है 18,000 के करीब। और 19 अगस्त की अगर हम बात करें तो लगभग ये आपका सत्रह हज़ार नौ सौ।
नब्बे का लेवल टच किया था, यानी सिर्फ 10 पॉइंट नीचे था, और वहीं से सेलिंग आपका स्टार्ट हुआ है और फिर मार्केट आपका अच्छा खासा गिरावट दिखाया है। तो किस लेवल पे हो रहा वो भी आपको ध्यान रखना, और ये सारा कुछ अगर आप एक साथ एनालाइज करते हैं तो क्लियर पिक्चर आपके सामने आ जाता कि हमें कब मार्केट से निकलना है। वहीं यहाँ पे हम थोड़े बहुत कैश के डेटा को भी देखना चाहेंगे। अगर आप यहाँ पे कैश के डेटा को देखें तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा और क्लियरिटी मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे बाइंग किया जा रहा था 17 ऑफ अगस्त को, लेकिन 18 अगस्त को यहाँ पे भी कैश में भी सेलिंग किया गया था। मतलब कैश से भी यहाँ पे थोड़ा बहुत आइडिया हमें मिल गया था कि एफआई में थोड़ा सा भरोसे की कमी आ रहा है। कब कमी आ रहा है? जैसे मार्केट आपका 18,000 के करीब पहुंच रहा, थोड़े से कमी आ रहा। अब 19 अगस्त को मार्केट जब गिरा था तो लोअर लेवल से यहाँ पे भी बाइंग किया गया था एफआई की तरफ से। ये ऊपरी लेवल से बाइंग नहीं है, ये आपका लोअर लेवल से बाइंग है। और यहाँ पे डीआई की तरफ से लगभग 1633 करोड़ का सेलिंग किया गया था, जो कि इस मंथ का सबसे हाईएस्ट सेलिंग है। किसके द्वारा? डीआई के द्वारा। और ये सेलिंग कब आया था? सेलिंग आया था जब मार्केट आपका 18,000 के करीब था, वहां पे सेलिंग आया था। तो नेट अगर हम बात करें तो नेट अभी भी लगभग आपका 500 करोड़ का सेलिंग ही किया गया है। तो ज़्यादा कुछ यहाँ से हमें पॉजिटिव हिंट नहीं मिल रहा, लेकिन ये चीज़ हमें बता दिया है कि जैसे प्राइस नीचे जाएगा एफआई भी बाइंग को इंटरेस्टेड है और रिटेल ट्रेडर भी वहाँ पे बाई करने को तैयार है। तो अभी जो ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलेगा, लिमिटेड डाउनसाइड मूव हमें देखने को मिल सकता है। ये चीज़ हमें यहाँ से क्लियर कट आइडिया मिल रहा है। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आते हैं और थोड़ी बहुत प्राइस एक्शन यानी टेक्निकल्स को भी देख लेते हैं, इससे भी हमें थोड़ा बहुत और पिक्चर क्लियर मिल जाएगा। और ये काम आपने डेली वीडियो में करते हैं, जहाँ पे हम डेली NIFTY और बैंक NIFTY का एनालिसिस करते हैं। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देख पा रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, ताकि जब भी हम डेली वीडियो अपलोड करें, अपलोड करते हैं हम लगभग six thirty to seven P M के करीब, वहाँ पे आपको पूरा एनालाइजेशन मिल जाएगा NIFTY और बैंक NIFTY के NXT DAY MOVE का। और वो काम हम डेली करते हैं फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे। इसके लिए बस एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। तो यहाँ पे हमने क्या बोला था कि मार्केट गिरा आपका 19 ऑफ अगस्त को, उससे पहले क्या कुछ हमें यहाँ पे हिंट मिला था। देखिए 17 अगस्त को मार्केट ऊपर गया था और हाई टच किया था कितने का, यहाँ पे आप देख सकते हैं 17,965 का, यानी 18,000 के लेवल से सिर्फ 35 पॉइंट नीचे था। और अगले दिन भी मार्केट ऊपर गया, लेकिन यहाँ पे जो हाई बना है उस हाई को ब्रेक नहीं कर पाया, यानी यहाँ पे जो एक रेजिस्टेंस लेवल बना था, जो एक हर्डल बना था, उस हर्डल को ये 18 ऑफ अगस्त को भी ब्रेक नहीं कर पाया था। उससे पहले जो भी प्रीवियस कैंडल का हाई बनवा था उस हाई को आसानी से ब्रेक कर पा रहा था। मतलब यहाँ पे आपका हायर हाई जो पैटर्न था वो यहाँ पे कंटिन्यू चला आ रहा था और नीचे में हायर लो पैटर्न भी कंटिन्यू चला आ रहा था। लेकिन यहाँ पे क्या किया, प्रीवियस कैंडल के हाई को ब्रेक नहीं कर पाया है। That means तो यहाँ पे हमें क्लियर पता चल गया था कि जो बायर्स हैं उनमें थोड़े से स्ट्रेंथ की कमी दिख रहे हैं, बायर्स यहाँ पे थोड़े से कमजोर दिख रहे हैं। सेलर्स अभी एक्टिव नहीं हुए थे, सेलर्स का भी नामो निशान नहीं था, लेकिन बायर्स के कमजोरी का आइडिया हमें मिल गया था। और बायर्स कमजोर कहाँ पे हो रहे थे? बायर्स कमजोर हुए थे 18,000 के लेवल के करीब। बायर्स कमजोर 16,000 भी नहीं हुए थे, 18,000 के करीब जाने के बाद बायर्स कमजोर हुए थे, जहां से सेलर्स का इलाका शुरू होता है। अब बायर्स का कमजोरी हमें देखने को मिल गया RESISTANCE लेवल के पास, वो भी क्रूशियल RESISTANCE लेवल के पास, जहां पे ऑल टाइम हाई से सिर्फ साढ़े तीन परसेंट नीचे है। तो क्या इस RESISTANCE लेवल को ब्रेक कर पाएगा? क्लियर कट है कि नहीं ब्रेक कर पाएगा। यहाँ पे हमें बायर्स में मजबूती चाहिए, जितना मजबूती पहले था उससे ज़्यादा मजबूती चाहिए, तब ये क्रूशियल RESISTANCE लेवल BREAK हो पाता, लेकिन वो हमें देखने को नहीं मिला है। तो टेक्निकल चार्ट भी हमें थोड़ा बहुत पिक्चर क्लियर बता रहा है कि यहाँ पे जो 18,000 का लेवल है वो उतनी आसानी से ब्रेक नहीं होने वाला। अगर बाई चांस यहाँ पे ब्रेक हो जाता है, थोड़ा बहुत और वेट करते, 40-50 पॉइंट हम दाव पे लगाते और 18,050 या फिर 100 के ऊपर हम बाई साइड की तरफ जा सकते थे। लेकिन यहाँ पे बाई करने का कोई मतलब नहीं बनता था। और जो भी लोग यहाँ पे अर्ली बाई किए होंगे, अर्ली ब्रेकआउट को प्ले किए होंगे, वो ट्रैप में फंस गए होंगे। और ट्रैप में फंसने का मतलब है कि बिग लॉस, और यहाँ पे आपको नुकसान उठाना पड़ा होगा, क्योंकि मार्केट शायद यहाँ से लगभग 200 पॉइंट का गिरावट दिखाया और इस 200 पॉइंट की गिरावट में मैक्सिमम लोगों को नुकसान उठाना पड़ा है। तो देख सकते हैं हमें F I I D I data के फ्यूचर्स में जो डेटा आया है उसके बेसिस पे क्लियर कट पता चल रहा था, टेक्निकल चार्ट से भी आइडिया मिल रहा था और ऑप्शन चेन भी ऐसे हमें डेली हिंट देता है। अब इसके बेसिस पे हम क्लियर पिक्चर नहीं निकाल सकते, हमें सिर्फ लेवल को प्ले करना होगा। लेवल्स हमें कहाँ से मिलता है? ऑप्शन चेन से मिलता है, टेक्निकल चार्ट से मिलता है, और लेवल्स पे आने के बाद ही हमें रिएक्ट करना होता है। जैसे नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशंस की बात कर लें तो यहाँ पे आपको रिएक्ट कहाँ पे करना होगा, नीचे में 17,600 और 500 इसके करीब आएगा तभी हम कुछ रिएक्ट करेंगे, अदरवाइज उससे पहले हम ज़्यादा कुछ रिएक्ट नहीं करेंगे। ऊपर में अगर हम बात करें तो 17,800, 900 और 18,000 इन तीन लेवल के करीब आएगा तभी हम कुछ रिएक्ट करेंगे, अदरवाइज हम रिएक्ट नहीं करेंगे। तो डायरेक्ट आप क्लियर कट सोचेंगे कि कल मार्केट में क्या होगा वो फाइंड नहीं कर सकते हैं, सिर्फ आप लेवल फाइंड कर सकते हैं और उस लेवल पे आने के बाद आपका क्या रिएक्शन होगा वो भी आप काफ़ी हद तक पहले से प्रिपेयर हो सकते हो, ताकि मार्केट आपको बहुत कम शॉक देगा। लेकिन आपको 30% काम लाइव मार्केट में भी करना पड़ेगा। मैक्सिमम यहाँ पे आप 60 टू 70% काम पहले से कर सकते हो, लेकिन ये जो 30% मेन काम है एग्जीक्यूशन का काम, वो आपको धीरे-धीरे एक्सपीरियंस के साथ आएगा। कोई कितना भी कुछ बता ले वो काम आपको नहीं आने वाला है। जैसे जैसे एक्सपीरियंस गेन करोगे वैसे वैसे एग्जीक्यूशन पार्ट भी आएगा और यही एग्जीक्यूशन पार्ट आपको प्रॉफिट बना के देगा। सो, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में जो हम बताना चाह रहे थे वो चीज़ यहाँ पे आपको क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। सो, इस तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।